तो पिछले वीडियो में हमने बात करी थी कि किस तरीके से कैटेगरीज को क्रिएट करते हैं, किस तरीके से पोस्ट को कैटेगरीज से लिंक करते हैं और किस तरीके से कैटेगरीज को हम अपने मेनू बार में शो करते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम सभी लोग सीखने वाले हैं किस तरीके से हम अपनी साइट का टाइटल और टैगलाइन यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले मैं यही कहूँगा कि ये वीडियो हमारी wordpress Playlist का हिस्सा है, तो लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में है, उसे जाएँ और यहाँ पे wordpress की Playlist को फॉलो करते हुए इस वीडियो को देखें। सो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है उत्कर्ष और आप देखना शुरू कर चुके हैं TheCoderUtkarsh. So let get started. तो यहाँ पे हम अपनी वेबसाइट में हैं, तो यहाँ से जल्दी से हम आ जाते हैं अपने डैशबोर्ड में। तो यहाँ पे हम आ चुके हैं अपने डैशबोर्ड में और डैशबोर्ड में यहाँ पे आने के बाद हमें यहाँ पे चेंज करना है अपनी साइट का टाइटल और wordpress साइट यहाँ पे tagline. तो हमें जस्ट यहाँ पे सेटिंग्स पे आना जाना है और यहाँ पे जनरल पे क्लिक कर देना है। जनरल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन यहाँ पे ढेर सारा शो हो जाएगा। जस्ट यहाँ पे साइट टाइटल, तो जस्ट यहाँ पे हम इस साइट टाइटल को यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। जस्ट यहाँ पे हमें अगर टाइप करें TheCoderUtkarsh और यहाँ पे हम अपनी tagline लिखेंगे फ्री कोडिंग tutorials. तो यहाँ से हमारी साइट टाइटल और tagline यहाँ पे चेंज हो चुकी है। सेव चेंजेस पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आएंगे और जस्ट इसे हम रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ से ये सब कुछ चेंज हो चुका है। अब यहाँ से हम वापस आते हैं और यहाँ पे कुछ चीज़ें और है उसे भी मैं यहाँ पे आपके लिए क्लियर कर देता हूँ। तो यहाँ पे wordpress एड्रेस आपको शो हो रहा है और साइट एड्रेस शो हो रहा है। तो यहाँ पे wordpress एड्रेस वो एड्रेस है जहाँ पे आपका wordpress की सारी फाइल्स लोकेटेड है। तो यहाँ पे मैं लोकल होस्ट का इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो हमारे wordpress वन फोल्डर में यहाँ पे सारी फाइल्स हैं। और यहाँ पे हमारा साइट एड्रेस वो एड्रेस है जिस एड्रेस पे हम क्लिक करके अपनी साइट को एक्सेस करते हैं। तो wordpress एड्रेस वो एड्रेस है जहाँ से आप अपने साइट को यहाँ पे, जहाँ पे आपके साइट का सारा कोड यहाँ पे स्टोर होता है, साथ ही साथ जिस एड्रेस से आप यहाँ पे साइट को विजिट करते हो। अगर आप इसे चेंज करना चाहते हो तो लाइक that अगर आप अपनी वेबसाइट को मूव कर रहे हो सर्वर पे, तो जस्ट आपको करना क्या है कि आपको सिर्फ इसी यूआरएल को चेंज कर देना होता है अपने सर्वर के एड्रेस से और बाकी आपकी पूरी साइट ऑटोमेटिकली मूव हो जाती है। आपको कहीं पे कोई भी चेंजेस करने की आवश्यकता नहीं पड़ती है। यहाँ पे हमारा टाइम, यहाँ पे हमारा ईमेल शो हो रहा है, साथ ही साथ यहाँ पे हम अपना टाइम सेट कर सकते हैं। लाइक that अगर मैं यहाँ पे यहाँ पे हम अपना टाइम जोन सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे U T C plus zero show रहा है, तो हम इंडिया से हैं, तो जस्ट हमें यहाँ पे फाइव थर्टी सिलेक्ट कर लेना है। और यहाँ पे डेट फॉर्मेट शो हो रहा है, तो मैं अगर आपको दिखाऊँ यहाँ पे विजिट साइट पे अगर मैं क्लिक करूँ तो यहाँ पे हमारी साइट लोड हो चुकी थी। यहाँ पे हमें एक टाइम शो हो रहा है सितंबर थर्टीन ट्वेंटी ट्वेंटी वन। तो यहाँ पे आज के ये डेट है जिस दिन यहाँ पे मैं इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो यहाँ पे अगर हम इसे यहाँ पे सिलेक्ट कर लेते हैं तो यहाँ पे हमारा जो ये टाइम फॉर्मेट है ये चेंज हो जाएगा। तो यहाँ से हम इस टाइम फॉर्मेट को चेंज कर सकते हैं। वीक स्टार्ट ऑन मंडे यहाँ पे पूछ रहा है, आप संडे भी कर सकते हो। सेव चेंजेस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे सब कुछ अपडेट हो जाएगा। और इसे रिफ्रेश करेंगे तो आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे हमारा डेट जो है वो बिल्कुल चेंज हो चुकी है। सो ये वीडियो कैसी लगी कमेंट्स में ज़रूर बताना, और कोई भी अगर आपको इशू आ रहा है तो जस्ट नीचे कमेंट कर सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक करना और दोस्तों के साथ शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much for watching this video.